बिहार में अपराधी बेखौफ होकर लूट, छिनैती और हत्या जैसी बड़ी वारदातों को अंजाम दे रहे हैं।इसी कड़ी में मुजफ्फरपुर के कूढ़नी में देर रात दुकान बंद कर घर लौट रहे खाद बीज व्यवसायी प्रभाकर झा की आरोपियों ने गोली मारकर हत्या कर दी। गोली मारने के बाद अपराधी व्यवसायी के सात लाख रुपए लूटकर फरार हो गए। परिजनों के मुताबिक देर शाम मनिहारी के बाधी स्टेट स्थित दुकान बंद कर व्यवसायी अकेले बाइक से अपने गांव कूढ़नी थाना के परैया लौट रहा था। तभी रास्ते में ओवरटेक कर लुटेरों ने घेर लिया और गोली मारकर रुपए लूट लिए, जबकि उनकी बाइक घटनास्थल पर ही पड़ी थी। घटना के तुरंत बाद परिजनों और ग्रामीण निजी सवारी से प्रभाकर झा को बैरिया स्थित एक निजी अस्पताल लेकर पहुंचे, लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी। वहां डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। इस घटना से परिजनों में कोहराम मच गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।
बागी में उनकी खाद की दुकान है। बागी से चले हैं पौने आठ बजे में हाट और चौक के बीच में पड़े यहाँ हाट और राम हाट चौक के बीच में तीन गोली चली। आवाज़ लोग सुने लेकिन नहीं समझ पाए जो आवाज़ पच्चीस नवंबर समझ के पच्चीस दिसंबर पटाखे की आवाज़ को समझे, लेकिन तब तक में पंद्रह मिनट समय बीत चुका था। एक टेम्पू वाला उधर से लौटा है, वो लौटने पर वही बताया जो ऐसे ऐसे वहाँ गोली लग गई, घटना हो गई। तब हल्ला हुआ, लोग गए वहाँ से लेके Muzaffarpur के लिए चले, जानकी हॉस्पिटल पहुँचे, लेकिन वहाँ डेथ डिक्लेयर कर दिया।
हाँ जी बिल्कुल, ये अपने दुकान से लौट करके अपने घर आ रहे थे, उसी क्रम में गोली मार के इनकी हत्या कर दी गई है। जो भी बिंदु हैं उन सभी बिंदुओं पर हम लोग इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं ताकि घटना के सही कारण और घटना के पीछे जो जिम्मेदार लोग हैं उन तक पहुंचा जा सके।
वहीं सूचना पर घटनास्थल पर पहुंची कूढ़नी पुलिस को स्थानीय लोगों के आक्रोश का सामना करना पड़ा। आक्रोशित लोग हत्यारों की गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं। लगातार बढ़ती घटनाओं से इलाके में दहशत का माहौल बना हुआ है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Muzaffarpur से संतोष की रिपोर्ट।